Delhi के द्वारका सेक्टर 26 में एक पुराना मकान खाली पड़ा था। आसपास के लोगों का कहना था कि 5 साल पहले मकान में रहने वाला खुराना परिवार रातों रात अचानक गायब हो गया और फिर कभी कोई उस घर में रहने नहीं आया। लेकिन आज सुबह से ही वहां चहल पहल थी। किसी मिश्रा परिवार ने घर खरीद लिया था और मिश्रा जी का बेटा अतुल और उसकी नई नवेली पत्नी कविता वहां रहने आने वाले थे। सुबह के वक्त अतुल और कविता घर में पहुंचते हैं।
अतुल, घर की साफ सफाई तो बहुत अच्छे से हो गई है।
हाँ, देखकर लगता नहीं कि 5 साल से बंद पड़ा है।
हाँ, लेकिन इतने दिन से कोई इसे संभालने क्यों नहीं आया?
अरे कविता, इस मकान के मालिक का कोई अता पता नहीं, कहां चले गए कोई नहीं जानता।
तो फिर आपने घर को किससे खरीदा?
मकान मालिक के कोई दूर के रिश्तेदार हैं, बहुत कम पैसों में बेच रहे थे तो मैंने खरीद लिया। जानती हो ना, दिल्ली में जमीनों के भाव कितने हो गए हैं।
हाँ, लेकिन कोई गड़बड़ तो नहीं है ना?
नहीं बाबा, ऐसा कुछ नहीं है।
अतुल बाथरूम में नहाने जाता है और कविता किचन में। तभी उसके हाथ से स्पून गिर जाती है। जैसे ही कविता स्पून उठाने के लिए नीचे झुकती है, उसे किचन की शेल्फ के नीचे किसी की आंखें नजर आती है। कविता चीख कर बाहर की तरफ भाग आती है।
अरे कविता, कविता क्या हुआ? अरे तुम ऐसे चिल्ला क्यों रही थी? क्या हुआ?
वाह वाह, अलमारी के नीचे कोई है।
अतुल नीचे झुककर देखता है और घबरा के पीछे हट जाता है।
मैंने कहा था ना कुछ है वहां पर। अतुल चलो हम यहाँ से चलते हैं।
<laughs> तुम भी ना कविता, वहां कॉकरोच है और कोई भूत नहीं है। एंड I know तुम्हें कॉकरोच से कितना डर लगता है।
अतुल, मैं सच कह रही हूँ, वहाँ कॉकरोच नहीं बल्कि कुछ और था, किसी की आंखें। मुझे डर लग रहा है, मैं यहाँ नहीं रह सकती।
अतुल कविता की बात नहीं सुनता और रात होने की वजह से कविता को सोने के लिए कहता है। डर की वजह से कविता को नींद नहीं आ रही थी। तभी उसकी नजर कमरे की छत पर लगे फैन के पास एक मकड़ी पे जाती है। वो मकड़ी को देखने लगी। देखते ही देखते कविता को एहसास होता है कि मकड़ी का आकार बढ़ता जा रहा है। कविता घबरा कर चीखने की कोशिश करती है, पर तभी वो देखती है कि मकड़ी एक डरावनी शक्ल में बदल गई।
अतुल उठो, वो देखो।
क्या हुआ कविता, तुम ठीक तो हो ना? क्या हुआ?
वो देखो अतुल, वो कौन है?
एक छोटी सी मकड़ी, और कौन?
इस घर में कुछ अजीब है अतुल, हमें यहाँ नहीं रहना चाहिए।
ऐसा कुछ नहीं है, बेकार में डर रही हो तुम।
अगली सुबह ब्रेकफास्ट के टाइम पर
कविता, आज मैं ब्रेकफास्ट नहीं कर पाऊंगा, मुझे बहुत देर हो गई है।
प्लीज अतुल, कुछ तो खा लो। देखो मैंने नाश्ता टेबल पर लगा दिया है।
प्लीज कविता, तुम फ्रिज में रख दो, मैं निकाल कर खा लूंगा शाम को, ठीक है? Okay bye.
Atul office चला जाता है और कविता किचन में काम करके जैसे ही बाहर निकलती है तो देखती है कि डाइनिंग टेबल पर एक बुजुर्ग औरत और एक आदमी बैठ के ब्रेकफास्ट कर रहे थे। कविता ये देखकर खौफ से भर जाती है।
कौन है आप लोग और यहाँ क्या कर रहे हैं? अतुल बचाओ!
क्यों डर रही हो बेटा? मैं इस घर का मालिक हूं, रंजीत खुराना।
और मैं इनकी बीवी रमनदीप खुराना। लेकिन आप लोग तो गायब, मेरा मतलब।
किसने कहा? अरे हम तो यहीं रहते हैं, इसी घर में। वो देखो हमारे कपड़े, सारा सामान सब तो है।
लेकिन बेटा, जब से तुम आई हो ना, हम बड़े खुश हैं। अकेले पड़ गए थे ना।
कविता ने चारों तरफ देखा और वो हैरान रह गई कि घर में खुराना और उसकी बीवी के कपड़े और सामान नजर आ रहा था। कविता घबराहट की वजह से दरवाजे की तरफ बढ़ती है ताकि वहां से बाहर जा सके। तभी एक यंग औरत उसके सामने आ जाती है।
कहाँ जा रही हो? मेरे मम्मी पापा ने कहा ना कि वो अकेले हैं, उनका ख्याल कौन रखेगा।
कौन है आप सब? कौन है? जाने दीजिए मुझे।
मैं इनकी बेटी हूँ ना, क्या करूँ? मैं तो मरने के बाद इनका ख्याल रख नहीं सकती। अब तुम्हें ही ये काम करना होगा ना।
हेल्प, हेल्प, कोई बचाओ मुझे।
कविता भागती है और अपने कमरे में जाकर एक कोने में बैठ जाती है। पूरा दिन वो एक जगह बैठी रहती है। शाम को 5 बजे अतुल घर आता है और कविता को ऐसी हालत में देखकर परेशान हो जाता है।
क्या बात है? अरे तुम यहां ऐसे? तुम्हारी तबीयत खराब है क्या? क्या हुआ?
वो अतुल खुराना और उसकी बीवी यहाँ इस घर में।
कौन खुराना? कविता, ये क्या बहकी बहकी बातें कर रही हो तुम?
इस घर के मालिक अतुल, वो यहीं है, इसी घर में। मैंने उन्हें देखा है और उनकी बेटी भी।
तभी कविता ने देखा कि बुजुर्ग औरत, आदमी और उनकी बेटी कविता के ठीक सामने आकर खड़े हो गए।
वो देखो अतुल, वो सब यहाँ है, तुम देख रहे हो ना?
ओ ये, अरे ये तो मेरे मॉम डैड हैं।
इनसे डरने की क्या जरूरत है? चलो अब उठो, डिनर बनाओ सबके लिए। और सुनो, मम्मी पापा को इंसानों का मांस बहुत पसंद है, तो वही पकाना।
क्या क्या कहा तुमने? तुम्हारे मम्मी पापा? लेकिन तुम अतुल मिश्रा मेरे पति हो, और ये खुराना, और ये क्या मजाक है, इंसानों का मांस। कौन हो तुम?
ओह अच्छा, तुम्हारा पति, तुम उसकी वजह से परेशान हो। रुको,
अतुल पीछे पलट कर देखता है और फिर जैसे ही वो कविता की तरफ पलटता है, कविता ने देखा कि उसका चेहरा पूरी तरह से बदल गया था और अब वो किसी भेड़िए की तरह नजर आ रहा था।
कौन हो तुम? मेरे पति कहाँ है? क्या किया तुमने उसके साथ?
अतुल ने रूम की छत की तरफ इशारा किया। कविता ने देखा कि अतुल का शरीर रूम की छत पे चिपका था। वो मर चुका था।
अतुल, अतुल कोई बचाओ।
अब कुछ नहीं हो सकता। जानती हो, ऐसे ही उस रात हम सबको मार के छत पे लटका दिया गया था। क्या गलती थी हमारी और मेरे परिवार की? यही इसी फैन के पीछे हमारी डेड बॉडी छुपा दी गई, फॉल सीलिंग करवा के, ताकि किसी को पता ना चले। हम सब यहां कैद हैं।
लेकिन तुमने मेरे पति को क्यों मारा?
उससे तो मरना ही था, क्योंकि उसके बाप ने, जो कि एक कॉन्ट्रैक्टर है, इस घर को हड़पने के लिए ये सारा खेल रचाया था। उसकी सजा तो मिलने ही थी।
मुझे जाने दो, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा?
नहीं, अब तुम हमेशा के लिए यहां कैद हो। हमारी भूखी तड़पती आत्मा को संतुष्टि करने के लिए एक जिंदा इंसान का इस घर में होना जरूरी है। और अब से ये काम तुम करोगी। किसी को पता नहीं चलेगा कि तुम कभी यहां आई भी थी। हैं? <laughs>
उसके बाद सेक्टर 26 में एक खबर और फैल गई कि खुराना के मकान में रहने आए अतुल और कविता भी अचानक से गायब हो गए।